नमस्कार हिंदुस्तान। दोस्तों, क्या आप jaggery Export करना चाहते हो या फिर आप jaggery Export कर रहे हो? जब हम ये स्टार्टअप एक्सपोर्टर्स को या जो एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उनको कहते हैं कि जैगरी के लिए भी, स्पेशली यानी गुड़ के लिए भी आपको एक स्पेसिफिक वेबसाइट बनानी चाहिए, आपको एक प्रीमियम वेबसाइट बनानी चाहिए ताकि आप लोग उस प्रोडक्ट के साथ में अटैच हो सको और आपका जो इंटरनेशनल बायर है वो अट्रैक्शन पार्ट पे आपके साथ में अटैच हो सके। बहुत सारे लोग इन चीजों को हल्के में लेते हैं कि गुड़ के अंदर क्या वेबसाइट का क्या रोल होगा, गुड़ की वेबसाइट कैसे बनेगी। आज मैं आपको एक हमारी प्रीमियम वेबसाइट रेंज की वेबसाइट दिखा रहा हूं जो स्पेशली गुड़ के लिए है, यानी jaggery Export के लिए है। और पूरे इंडिया में आप जितनी भी जैगरी की वेबसाइट हो गए उससे उसे कंपेयर कर लेना। ये मेरा दावा है कि इससे बेहतर डिजाइन कॉन्सेप्ट और सारी चीजों की वेबसाइट आपको पूरे इंडिया में नहीं मिलेगी, क्योंकि ये अपने आप में एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट की वेबसाइट है जो इंटरनेशनल बायर को अट्रैक्ट करती है। तो शुरू करते हैं। नमस्कार हिंदुस्तान, मैं Chetan Kumar Verma, international biz consultant, Exim business advisor, YouTube channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये वेबसाइट है psjaggery.com, आप लोग भी ओपन करके जरूर देखिएगा। मैं वेबसाइट को लास्ट वीडियो मैंने जो स्पाइसेस स्पाइस Export Website के लिए बनाया था उसी का पार्ट की वहां पे जो मैंने तीन चीजें बताई थी, design concept, product specification concept and call to action, वो तीनों आज मैं इस वीडियो इस वेबसाइट के ऊपर आपको समझाता हूं कि क्यों एक वेबसाइट इंटरनेशनल बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। आपकी वेबसाइट आपके बिना एक तरीके से आप ये मान लीजिए आप नहीं हो तो भी आपकी वेबसाइट आपके लिए काम करती है ऑर्डर जनरेट करने में, आपकी वेबसाइट काम करती है आपके बायर को अट्रैक्ट करने में, आपकी वेबसाइट काम करती है आपके बायर को इंक्वायरी करवाने में। क्योंकि अगर आप ये नहीं करोगे तो आप सिर्फ और सिर्फ मेहनत करते रहोगे, उसका जो एक इंक्वायरी पोर्शन होता है वो आपको कभी नहीं मिल पाएगा। तो सबसे पहले आपको, जैसे मैंने कहा था कि होम पेज तीन पार्ट में मैं वेबसाइट को हमेशा डिवाइड करता हूं। सबसे पहले डिजाइन कॉन्सेप्ट, प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट और कॉल टू एक्शन। तो डिजाइन कॉन्सेप्ट में क्लियर मेंशन होता है हमारे यहाँ पे कि पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट ऑफ डिजाइन है वो प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग और लोगो वगैरह इन सब के कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग बनेगा। अब आप यहाँ पे होम पेज को इसको देखिए, आपको कंप्लीट ये स्पेसिफिक सिर्फ जैगरी के लिए वेबसाइट है। आप इस वेबसाइट को एक बार सिर्फ Visit कीजिए, ये देखिए आपको एक कंप्लीट ओवरव्यू मिलेगा कि ये एक जैगरी की वेबसाइट है और इसका चाहे कलर कॉम्बिनेशन हो, को जो भी चीज आप देखिए, एक इंटरनेशनल लुकआउट जो होता है वो आपको यहाँ पे इसी वेबसाइट के ऊपर देखने को, एक स्पेसिफिक जैगरी वेबसाइट के ऊपर आपको देखने को मिलता है। अब यहाँ पे sugar cane jaggery, coconut jaggery, palm jaggery, तीन पार्ट जो जैगरी के हैं वो तीनों कवर हुए हैं। फिर jaggery export के लिए प्रोडक्ट लिस्ट डाउनलोड हो सकती है, सपोर्ट यानी ये कॉल टू एक्शन वाला पार्ट आ गया। फिर यहाँ पे जो इनके स्पेशल प्रोडक्ट्स हैं वो शो हुए हैं। वापस कॉल टू एक्शन का आ गया। अगर मोबाइल पे आप इसे देखोगे तो डायरेक्टली आप यहाँ से मैं क्या कॉल कर सकते हो। उसके बाद में अगर आप नीचे देखते हो तो इंस्टेंट कोट के लिए तो क्लिक करने के साथ में आपको आरपीएफ सिस्टम ओपन हो जाता है। फिर यहाँ पे वापस कॉल टू एक्शन, यानी अगर बंदा इस वेबसाइट को सिर्फ विजिट कर रहा है तो उसे तीन से चार बार इस चीज के लिए भी प्रेरित किया गया है कि आप डायरेक्टली कंटेंट में आ सकते हो। यहाँ पे पेज को ज्यादा बड़ा नहीं किया गया है, हालांकि ये थोड़ा फिर भी लॉन्ग है तो भी इसको ज्यादा बड़ा ना करने की कोशिश करते हुए एक जो बेसिक जैगरी से रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे शो की गई है। अब हम प्रोडक्ट रेंज पे जाते हैं। प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन का मतलब होता है कि जब भी आप प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन पार्ट पे जाते हो किसी भी प्रोडक्ट के लिए, तो वहां पे आपको एक क्लियर उस प्रोडक्ट का स्पेसिफिकेशन मिलना चाहिए, इमेज क्लियर होनी चाहिए। इसके साथ में आप देख सकते हो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लेवल के ऊपर ये आपको मिलता है। इसके अलावा फिर रिलेटेड प्रोडक्ट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वेबसाइटों पे होता ही नहीं है ये मोस्टली। बहुत सारी वेबसाइट है हमने देखी है जिन पे कोई रिलेटेड प्रोडक्ट का सेक्शन ही नहीं होता है, क्योंकि बंदे ने सिर्फ यहाँ पे मान लीजिए पाम जैगरी का इसने पाउडर देखा है, अब ये सोच रहा है कि यार शुगर कैन का क्या होगा। अब ये शुगर, ये क्यूरियोसिटी जनरेट करती है ये चीजें। ये जो रिलेटेड प्रोडक्ट होता है वो आपके वेब विजिटर को आपकी वेबसाइट पे रुकने को मजबूर करता है, दूसरे प्रोडक्ट्स को देखने को मजबूर करता है कि यार ये प्रोडक्ट क्या है, ये प्रोडक्ट क्या है। अब ये देखिए, हो सकता है मैंने कभी शुगर कैन जैगरी का लिक्विड आज तक सुना ही ना हो, अब मुझे ये देखा रहा यार ये तो जैगरी का लिक्विड है, क्या पता ये आपका विजिटर किस चीज के लिए आया वो आपको नहीं पता है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो ये प्रोडक्ट आ जाता है। इसी तरीके से आपको अपनी वेबसाइट को भी डिजाइन करना चाहिए। गेट कोड पे यहाँ पे क्लिक किया आपने, इसमें इंटरलिंक कनेक्शन पार्ट जो होता है वो आप लोगों को करना चाहिए। अब गेट कोड के पेज के ऊपर भी आपको जैगरी की फीलिंग आएगी कि मैं जो कोट, अगर एज एन बायर सोचे कि हाँ ये मैं जो कोटेशन मंगवा रहा हूं तो वो जैगरी के स्पेसिफिकेशन के हिसाब से ही आएगी।
इसके अलावा जब आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस में जाओगे, कॉल टू एक्शन की जो मैं बात कर रहा हूं, तो कॉन्टैक्ट अस के पेज के ऊपर भी अगर आप देखते हो तो यहाँ पे आपको एक क्लियर मैप वगैरह सारी चीजें एक सिस्टमेटिक रूप में मिलेगी, एक अट्रैक्टिव वे के अंदर मिलेगी, जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का मतलब होता है नीट, क्लीन, ज्यादा हैवी लोडेड डिजाइन भी नहीं होनी चाहिए और जो चीजें आप समझाना चाहो वो भी समझ में आनी चाहिए। स्पेसिफिक अगर आप प्रोडक्ट के पेज पे जाते हो तो आप देख सकते हो प्रोडक्ट के पेज पे सारे प्रोडक्ट्स इनके अवेलेबल हैं, एक नीट एंड क्लीन मैनर में अवेलेबल हैं। और अगर आप वापस देखो तो आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे आपको व्हाट्सएप चैट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आपको लाइव चैट का दिख रहा है, एसएसएल, ये जितनी भी चीजें हम लोग प्रीमियम में देते हैं, ऊपर से आप यहाँ पे देख सकते हो राइट कॉर्नर के अंदर यहाँ पे लैंग्वेज सिलेक्शन का ऑप्शन है। तो ये सारा का सारा जो चीजें होती है दोस्तों, ये एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स के लिए भी किया जा सकता है। यानी अगर आप सिर्फ एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट की वेबसाइट भी बनवा रहे हो तो उसे भी आप इस तरीके से बनवाइए कि आपका बायर आपके साथ में एटलीस्ट इंक्वायरी लेवल पे आए। अगर आप किसी के साथ में वेबसाइट शेयर करो तो उस बायर को ये फील हो कि आप एक जेन्युइन लेवल पे, आप एक अच्छे लेवल पे अपने काम को करने की कोशिश कर रहे हो, आप प्रयास कर रहे हो और आपने बहुत अच्छा काम किया। मतलब आप ये सोचिए कि अगर आप किसी के ऑफिस में गए, आपने किसी को इनवाइट किया, वो बंदा आपके ऑफिस पे आ रहा है, अगर आपके ऑफिस का इंटीरियर बहुत बढ़िया है, लोकेशन बहुत अच्छी है, सब कुछ अंदर आपका सिटिंग अरेंजमेंट वगैरह बहुत अच्छा है, तो वो बंदा फर्स्ट टाइम में ही इतना आपके साथ में इंप्रेस हो जाता है कि वो आपके साथ में डील करने को मजबूर हो जाता है। वही आपने इनवाइट किया लेकिन वहां पे कुछ है ही नहीं, एक नॉर्मल सेटअप है, तो वो देखेगा, बोलेगा हाँ ठीक है मैं बताता हूं, आता हूं, और वो आपके हाथ से चला जाएगा। सेम एज वेबसाइट है माय फ्रेंड, अगर आप किसी को अपनी वेबसाइट पे बुला रहे हो तो उस वेबसाइट को इतना अट्रैक्टिव, इतना पावरफुल बनाइए, इतना कॉल टू एक्शन और सारी चीजों का कॉम्बिनेशन मैं आपको स्टार्टिंग से समझाने का प्रयास कर रहा हूं, पिछले कुछ वीडियोस में भी मैंने आपको समझाया है। इस तरीके से बनाइए कि वो एटलीस्ट आपके पास में आपके प्रोडक्ट के रिगार्डिंग इंक्वायरी जरूर करे। वेबसाइट सिर्फ और सिर्फ कुछ चार से पांच ऑनलाइन टंगे हुए पेज नहीं होते हैं, ये कॉन्सेप्ट आप अपने माइंड से निकाल दीजिए। वेबसाइट ही आपके लिए एक ऑटोमेटेड बिजनेस जनरेशन का काम करता है दोस्तों। अगर आप कंटिन्यू अपनी वेबसाइट पे दो से तीन महीने डेली अगर वर्कआउट करते हो, यानी उस वेबसाइट की लिंक को सोशल मीडिया पे शेयर करना है, अपने प्रोडक्ट की लिंक को सोशल मीडिया पे शेयर करना है, अगर आप डेली करते हो, इंटरनेशनल लेवल पे जब आप जाते हो वहां के बी टू बी पोर्टल्स में अगर आप लिंक करते हो, तो आप मानिए दो से तीन महीने की जो आपकी एक कंटिन्यू मेहनत है, यही आपको आगे बहुत बढ़िया बड़े लेवल का बिजनेस जो है वो जनरेट करके देने में बहुत सहायक होती है। और इसीलिए आप बड़े-बड़े पोर्टल देखिए, अमेज़न वगैरह, ये सब क्या है, वेबसाइटें हैं, ये उनके कॉन्सेप्ट हैं। आप जा रहे हो, ये विदेशों से हमारे देश तक जो वेबसाइटें पहुंच गई, लेकिन लोग अभी तक वेबसाइट का जो एक्चुअल इंपॉर्टेंस है, जो पावर है, वो नहीं समझ पाए हैं और इसी वजह से वो लोग उस लेवल के ऊपर अपने बिजनेस को नहीं ले जा पा रहे हैं। मैं सिर्फ इतनी कोशिश कर रहा हूं, इतनी आशा करता हूं कि आप लोग अपनी वेबसाइटों को उस स्टैंडर्ड पे डेवलप करवाने की कोशिश कीजिए। एक ही बार करवाइए, जरूरी नहीं है अभी करवाओ, छह महीने बाद में करवाओ, जब आपके पास में पैसा हो, जब आपके पास में एडिक्वेट फंड हो तब करवाओ, लेकिन बढ़िया करवाओ, ऐसे करवाओ कि आपको दोबारा उसे डिजाइन करवाने की जरूरत ना पड़े। हम जितनी भी वेबसाइटें बनाते हैं, हम हमेशा इस स्टैंडर्ड का, प्रोसेस का, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का, गूगल स्टैंडर्ड का, हर चीज का हम लोग ध्यान रखते हैं ताकि हमारे क्लाइंट को वेबसाइट के रिगार्डिंग कभी कोई प्रॉब्लम ना आए। अगर आपको भी वेबसाइट के रिगार्डिंग कोई इश्यू हो, अगर आपकी वेबसाइट को रीडिजाइन कॉन्सेप्ट को आपको समझना हो या फिर नई वेबसाइट बनानी हो, ऑन स्क्रीन नंबर है, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, कॉल कीजिए, हमारे वेब एक्सपर्ट से बात करके देखिए कि आपके प्रोडक्ट के रिगार्डिंग किस तरीके की वेबसाइट आपको चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। जय हिंद, जय भारत।